Hello friends, welcome to Himachali world. Himachal में 18 से 44 आयु वर्ग के लोगों को अब पाँच सत्रों में लगेगी वैक्सीन। Himachal Pradesh में 18 से 44 आयु वर्ग के लोगों के लिए केंद्र सरकार से एक लाख सत्रह हज़ार आठ सौ तीस टीके पहुँच गए हैं। पहले ये डोज तीन किश्तों में 16, 26 जून और 2 जुलाई को आनी थी। एक साथ वैक्सीन पहुँचने से प्रदेश के युवाओं को पाँच दिन यानी 14, 15, 16, 17 और 18 जून को डोज लगेगी। उपलब्ध सभी डोज 21 जून से पहले पहले प्रदेश के युवाओं को लगा दी जाएगी। इसके बाद दोबारा केंद्र से वैक्सीन मिलेगी। प्रदेश सरकार ने डोज लगाने के लिए स्लॉट बुकिंग का तरीका भी बदल दिया है। अब टीकाकरण से एक दिन पहले युवाओं को ऑनलाइन स्लॉट बुक करना होगा। इससे पूर्व दो दिन पहले स्लॉट बुक करना होता था। स्लॉट बुक करने का समय भी बदल दिया गया है। पहले जहां ढाई से तीन बजे तक बुकिंग होती थी, वहीं अब दोपहर बारह से एक बजे तक स्लॉट बुकिंग होगी। हर सेंटर पर एक दिन में सौ युवाओं को टीका लगेगा। पूरे राज्य में 1706 सत्र आयोजित किए जाएंगे। 14 जून को प्रदेश के दो सौ छियासठ और 15 से 18 जून तक 360 केंद्रों पर वैक्सीन लगाई जाएगी। अगर किसी जिले के पास इस श्रेणी का कोई टीका रह जाता है तो जिले 19 जून को मॉपअप राउंड आयोजित करके लगा सकते हैं। अभी के लिए इतना ही। और खबरों के लिए जुड़े रहें हिमाचली वर्ल्ड के साथ। धन्यवाद।